नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है ज्योतिष जरा हटके देख रहे हैं। मैं हूं आपके साथ आपका astrofriend. फंसा धन रुका धन, वो धन जो है आपका लेकिन आप उसका उपभोग नहीं कर पा रहे हैं, इससे बड़ी विडंबना और भला क्या हो सकती है। आखिर उसे कैसे निकाला जाए, आज के इस विशेष कार्यक्रम में हम एक ऐसा प्रयोग बताने जा रहे हैं अपने शोध के द्वारा जो आपके रुके और फंसे धन को वापस दिला ही देगा। बहुत छोटा सा प्रयोग है, मात्र तीन से चार मिनट में हम आपको बता देंगे। कागज कलम लेके बैठिएगा, वीडियो जब आगे बढ़ जाती है तब आप बाद में खोजते रखते हैं और डायरी पेन लेकर बैठते हैं तो लिखकर अपने पास रख लीजिएगा। छोटा सा प्रयोग है। एक पान का पत्ता ले लीजिएगा, एक पान का पत्ता ले लीजिए। जिसके पास आपका पैसा फंसा है, जिसने आपका पैसा ले लिया है, दे नहीं रहा है, उसका नाम पान के पत्ते पर रिंग फिंगर से हल्दी से लिख दीजिएगा। लिखना हल्दी से है, हल्दी घोल लीजिए पानी से थोड़ा सा चम्मच चम्मच में, रिंग फिंगर से पान के पत्ते पर, चाहे आगे से चाहे पीछे से कहीं भी लिख दीजिए, कंफ्यूज मत होइएगा। और इसे ले जाकर के पीपल के पौधे के नीचे डाल दीजिए। किसी भी मंगलवार शनिवार को यह प्रयोग शुरू करिए, सात दिन लगातार करिए। पान का पत्ता चेंज होगा, जो हल्दी बच जाएगी उसको इस्तेमाल करिएगा। अगले दिन फिर एक चुटकी हल्दी चम्मच में घोलिए, रिंग फिंगर से उसका नाम लिखिए। जिसके पास आपका पैसा रुका है, फंसा है। करने के लिए समय का कोई बंधन नहीं है, सुबह दोपहर शाम कभी भी करें। शुरुआत मंगलवार या शनिवार को करना है, बस एक बंधन है, मंगल शनि में शुरू कर दीजिएगा, आनंद आएगा। बहुत बड़े बड़े अवसर आपको देगा ये प्रयोग।
अगर सामने वाला सक्षम है, उसके पास धन है, तो अगले दिन वो लेकर के आपके पास पैसा वापस आ जाएगा। भरोसा रखें, आजमाया हुआ है, बताया हुआ है, आपको हम फ्री में दे रहे हैं। लेकिन जब पैसा आ जाए तो हमारे पश्चिमेश्वर शनिधाम के लिए, आपके पश्चिमेश्वर शनिधाम के लिए कुछ अंशदान उसमें से जरूर करिएगा, क्योंकि यह प्रयोग हम उन्हीं के आशीर्वाद से बता रहे हैं। और आपका ये मंदिर, ये प्रकल्प जल्दी बनकर खड़ा हो, धन की इसमें कमी ना होने पाए, ये आप लोगों की जिम्मेदारी है। हमने अपना कार्य किया है। बहुत बहुत धन्यवाद। जय शनिदेव। नमस्कार।